हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं जितेंद्र अजमेरा The Crazy Programmers की तरफ से। आज वाली वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं ConcurrentExecution, जो कि टाइप्स ऑफ एग्जीक्यूशन का सेकंड पार्ट है। इसके पहले वाला वीडियो जो है जिसके अंदर हमने टाइप्स ऑफ Transaction कंसेप्ट्स बताए थे, जिसके अंदर हमने सीरियल, पैरेलल और यहाँ जो है कॉन्करेंट तीनों का बेसिक इंट्रोडक्शन देकर के सीरियल और पैरेलल को डिटेल में समझाया था। कॉन्करेंट अलग से बनाने के पीछे दो रीजन है। पहला, वो वीडियो ज़्यादा लेंदी हो जाता है, और दूसरा, ConcurrentExecution ही सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। ठीक है, क्योंकि सीरियल के अंदर क्या होता था, सीरियल के अंदर एक प्रोसेसर वाला सिस्टम हम काम में लेते हैं जिसके अंदर सिंगल प्रोसेसर होता है। ये प्रोसेसर एक बार में पहले एक Transaction को एग्जीक्यूट करता है, फिर उसके बाद में दूसरे Transaction को एग्जीक्यूट करता है। ठीक है, तो इस वजह से क्या होता है, Transaction को वेट करना पड़ता है। पैरेलल वाले में क्या होता है कि जितने भी Transaction है वो एक साथ एग्जीक्यूट हो सकते हैं। सपोज जैसे दो Transaction दोनों एक साथ एग्जीक्यूट हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमें नंबर ऑफ प्रोसेसर भी उतने ही बढ़ाने पड़ते हैं। जितने Transaction हमें एक साथ एग्जीक्यूट करने उतने नंबर ऑफ प्रोसेसर हमें लगाने पड़ते हैं। तो पैरेलल भी इतना सक्सेसफुल नहीं है। लेकिन कॉन्करेंट, ConcurrentExecution सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाने वाला तरीका है। यहाँ पे सिंगल प्रोसेसर पे मल्टीपल Transaction एक साथ एग्जीक्यूट करवाए जा सकते हैं, इसलिए इन्हें ConcurrentExecution बोला जाता है। ठीक है, तो इसको शुरू करने से पहले Transaction क्या होते हैं, इसके लिए हमने सेपरेट वीडियो बना दिया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है, और जो है सीरियल एग्जीक्यूशन वाला और पैरेलल एग्जीक्यूशन वाले वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएगा, उसे आप देखिएगा ताकि आपको ये आसानी से समझ में आ जाएगा। तो एक बार मैं शॉर्ट में यहाँ Transaction बताता हूँ। किसी भी डेटाबेस के अंदर जो है, किसी भी डेटाबेस के ऊपर या उसके किसी स्पेसिफिक पार्ट पे हम जो सेट ऑफ ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, यानी कि कितने नंबर ऑफ ऑपरेशन हमें क्या क्या अप्लाई करना है, ये सेट ऑफ जो ऑपरेशन है इसको Transaction बोला जाता है। ठीक है, जैसे कि deposit of money, balance inquiry, reservation of tickets, ये सब जो है Transaction कहलाते हैं, क्योंकि इसके अंदर छोटे छोटे जो है ऑपरेशन परफॉर्म होते हैं एक डेटाबेस के ऊपर या उसके स्पेसिफिक पार्ट के ऊपर। ठीक है, कोई भी Transaction जो है ये बिगिन Transaction से स्टार्ट होगा और एंड Transaction पर खत्म होगा। यानी कि यहाँ देखिए, ये Transaction का पूरा कंप्लीट प्रोग्राम है। ठीक है, जो कि बिगिन Transaction पे Transaction शुरू होगा, एंड Transaction पे Transaction खत्म होगा। ठीक है, इन दो डेलिमिटर्स के बीच में ये Transaction चलता रहता है। अब बात करते हैं हम कि भाई तीन तरह से Transaction को एग्जीक्यूट किया जा सकता है, serial execution, parallel execution and ConcurrentExecution। अगर सिंगल प्रोसेसर, आपके पास सिंगल प्रोसेसर या यूनि प्रोसेसर कंप्यूटर है, यानी एक ही प्रोसेसर लगा हुआ है, तो वहाँ पे सीरियल एग्जीक्यूशन होता है। जैसे सपोज दो Transaction आ गए टी वन टी टू, तो पहले टी वन एग्जीक्यूट होगा फिर टी टू एग्जीक्यूट होगा, या फिर पहले टी टू एग्जीक्यूट हो जाए फिर टी वन एग्जीक्यूट हो जाए, यानी कि कोई भी एक Transaction पहले एग्जीक्यूट होगा, दूसरे वाले को वेट करना पड़ेगा। ये कहलाता है सीरियल एग्जीक्यूशन। पैरेलल एग्जीक्यूशन में क्या होता है कि भाई वहाँ पे हमारे पास नंबर ऑफ प्रोसेसर्स ज़्यादा होते हैं। सपोज जैसे मुझे दो Transaction एक साथ एग्जीक्यूट करना है, तो मैं ऐसा कंप्यूटर काम में लूंगा जिसमें दो प्रोसेसर लग रहे हैं। सपोज जैसे प्रोसेसर वन और प्रोसेसर टू, और मेरे पास दो Transaction है, Transaction वन और Transaction टू, तो बाय डिफॉल्ट क्या होगा, Transaction वन जो है वो प्रोसेसर वन के पास चला जाएगा और Transaction टू जो है वो प्रोसेसर टू के पास चला जाएगा। इस तरह से दोनों ही Transaction दो अलग अलग प्रोसेसर पे एक ही साथ एक ही टाइम पे एग्जीक्यूट हो रहे हैं।
ठीक है, तो ये होता है पैरेलल एग्जीक्यूशन। लेकिन ConcurrentExecution जिसके ऊपर हमने सेपरेट वीडियो बनाया है, देखिए ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इसके अंदर क्या होता है कि एक सिंगल प्रोसेसर वाले कंप्यूटर पे, यानी यूनिक प्रोसेसर वाले कंप्यूटर पे आप एक से ज़्यादा ट्रांजेक्शन एक साथ साइमल्टेनियसली रन कर सकते हैं। और मोस्ट ऑफ अगर हम बात करें तो सबके पास में ऐसे ही कंप्यूटर, मतलब मोस्ट ऑफ के पास में ऐसे कंप्यूटर्स या लैपटॉप्स होते हैं, ऐसी डिवाइसेस होती हैं जो कि यूनिक प्रोसेसर होती है, सिंगल प्रोसेसर के साथ आती है। तो ये जो ConcurrentExecution ही सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है ट्रांजेक्शन को प्रोसेस करवाने के लिए। ठीक है, इसमें मल्टीपल ट्रांजेक्शन जो होते हैं ये कॉन्करेंटली या एक साथ जो है साइमल्टेनियसली एक ही सिस्टम में एक ही प्रोसेसर पे एग्जीक्यूट होते रहते हैं, इसीलिए इसको ConcurrentExecution बोला जाता है। पर यहाँ पे क्या है, देखिए कॉन्करेंट का एक छोटा सा नुकसान ये है कि यहाँ पे डेटाबेस आपका अक्सर कंसिस्टेंट स्टेट में नहीं रहता है, क्योंकि ConcurrentExecution में जो है कोई भी ट्रांजेक्शन जो है वो कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में कंटिन्यू नहीं करते। कैसे, जब मैं एग्जांपल दूंगा आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, किसी भी सिस्टम के अंदर अगर n number of transaction perform हो रहे हैं तो हमारे पास में एन से ज़्यादा कॉन्करेंट शेड्यूल होंगे। सपोज जैसे मेरे पास में दो ट्रांजेक्शन है, तो मेरे पास में इन दोनों ट्रांजेक्शन को एग्जीक्यूट कराने के लिए कम से कम तीन शेड्यूल होंगे। ठीक है, तो अब यहाँ पे आप खुद सोच लीजिए कि नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन से हमेशा नंबर ऑफ शेड्यूल ज़्यादा ज़्यादा है। इस वजह से क्या होगा, ट्रांजेक्शन डेटाबेस जो हमेशा हमारा इनकंसिस्टेंट स्टेट में रहेगा। ठीक है, अब एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं ताकि आपको Concurrent ज़्यादा आसानी से समझ में आ जाए। जैसे हमारे पास में दो transaction T one and T two. T one के अंदर क्या हो रहा है कि जो ए की जो वैल्यू है उसमें से 150 लेस करना है, देन बी की जो वैल्यू है उसके अंदर 150 ऐड कर देना है। टी टू के अंदर क्या हो रहा है, ए की जो वैल्यू है उसका 10% निकालना है, उसको टेम्परेरी में स्टोर रखना है, एंड देन उस टेम्परेरी वैल्यू को बी की वैल्यू के अंदर ऐड कर देना है। ठीक है, ये दो ट्रांजेक्शन हमारे पास में है। ठीक है, अब अगर हम Concurrent की बात करें तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक ही प्रोसेसर पे देखिए एक साथ चल रहे हैं। पहले टी वन का हाफ पार्ट स्टार्ट हुआ, कैसे, सपोज जैसे ए की वैल्यू है 200 और बी की वैल्यू है 200, हमने ये माना। अब ट्रांजेक्शन स्टार्ट हुआ, रीड ए, ए की वैल्यू कितनी 200, तो 200 में से क्या किया 150 लेस कर दिया, वैल्यू कितनी हो गई 50। तो अब ए की अपडेटेड वैल्यू कितनी है 50। अब यहाँ पे टी वन कंप्लीट नहीं हुआ, उससे पहले टी टू एग्जीक्यूट होना शुरू हो गया, उसने ए की वैल्यू ले ली। अब ए की वैल्यू क्या है 50। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ कि 50 का जो है 10% निकाला वो होता है 5, और ए की अपडेटेड वैल्यू अब कितनी हो चुकी है 45, और टेम्परेरी वैल्यू कितनी है 5। अब यहाँ से क्या हुआ, फिर से ये चला गया इधर टी वन की तरफ। अब यहाँ पे क्या है, बी जो है, बी की वैल्यू है 200। ठीक है, 200 को लिया, उसके अंदर 58 की 250 हो गया, टोटल बी की वैल्यू अपडेटेड हो गई। अभी 250 वाली वैल्यू इधर आई है। ठीक है, और जो यहाँ पे जो टेम्प की वैल्यू आई थी वो उसके अंदर ऐड करके 255 कर दिया गया। ठीक है, अब आप बोलोगे सर इसमें इशू क्या है, सब कुछ तो प्रॉपर वे में चल रहा है। ठीक है, यहाँ पे इशू ये नहीं है कि भाई डेटाबेस की वैल्यू अपडेट हो रही है, चेंजेस हो रही है। यहाँ पे क्या हो रहा है, दो अलग अलग ट्रांजेक्शन साइमल्टेनियसली चल रहा है।
तो सिस्टम डेटाबेस जो इनकंसिस्टेंट स्टेट में चला जाता है। जब तक आप आप सपोज़ जैसे आपको जो है T2 की वैल्यू चाहिए, लेकिन जब तक T1 execute नहीं होगा, तब तक T2 की वैल्यू नहीं आएगी, ठीक है? और जब तक T2 का ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट नहीं होगा, तब तक ये वाला Transaction का जो बी पार्ट है T1 का जो बी पार्ट है, वो भी एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो यानी क्या होगा कि ना तो Transaction T1 complete हुआ जब तक T2 का ये वाला पार्ट कंप्लीट नहीं होगा, और जब तक T1 पूरा कंप्लीट नहीं होगा तब तक T2 का ये वाला पार्ट कंप्लीट नहीं होगा। यानी कि दोनों ही Transaction आपस में जो है उलझ गए हैं, वो अपने अपने एग्जिस्टेंस या कंप्लीटनेस के लिए दूसरे Transaction पे डिपेंड कर रहे हैं। अब होता क्या है, किसी भी रीजन की वजह से ये जो ट्रांसफर ऑफ जो प्रोसेसर है, जब प्रोसेसर यहाँ से यहाँ जा रहा है, ओनरशिप चेंज हो रही है, किसी भी रीजन की वजह से अगर Transaction T1 failure हो गया तो ऑटोमेटिक T2 जो है वो टर्मिनेटेड स्टेज में चला जाएगा। क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा है Transaction के अंदर कि एटमोसिटी रूल की वजह से या तो सारे Transaction सक्सेसफुल होंगे या सारे फेलियर होंगे। तो अगर T1 failure हो गया तो T2 start होने से पहले ही फेलियर हो जाएगा। अब सपोज क्या हुआ कि T1 जो है वो सक्सेसफुल हो गया, T2 भी सक्सेसफुल हो गया, मतलब ये वाला पार्ट, T1 का ये वाला पार्ट भी सक्सेसफुल हो गया, लेकिन T2 का ये वाला पार्ट जो है ये फेलियर हो गया, तो ऑटोमेटिक सीक्वेंस की वजह से चारों के चारों जो यानी चारों जो पार्ट हैं दोनों ही Transaction फेलियर हो जाएंगे। जबकि अगर T1 पहले खुद पूरा एग्जीक्यूट होता है then T2 होता है, और T2 terminate भी होता है, फेलियर भी होता है, तो कम से कम T1 तो एग्जीक्यूट होता। बट यहाँ पे तो कंबाइंड रेशियो की वजह से T1 से T2 then वापस T1 then T2, तो T2 का फाइनल पार्ट जो है वो फेलियर हो गया, तो ऑटोमेटिक T1 भी पूरा फेलियर में चला जाएगा, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पे हमारे सामने इसका एक छोटा सा ड्रॉबैक है, ठीक है। अगर हम बात करें, ठीक है, यहाँ पे ConcurrentExecution की, तो देखिए इसका कंसेप्ट का मतलब यही हो गया कि मल्टीपल Transaction को यूनिक प्रोसेसर सिस्टम पे एक साथ एग्जीक्यूट कराया जाए, और ऐसा होता भी है। Transaction मोस्ट ऑफ टाइम जो है वो डेटाबेस को इनकंसिस्टेंट स्टेट में डाल देते हैं। तो इसे बचने के लिए एक तो नंबर ऑफ Transaction लिमिटेड किए जाते हैं, प्लस ऐसी एल्गोरिदम काम में ली जाती है ताकि जो प्रोसेसर जो है वो लेस एरर के साथ में, कम एरर के साथ में ConcurrentExecution को जो है सक्सेसफुली रन करवा सके, ठीक है। अब बात करते हैं हम इसके एडवांटेज की। देखिए एडवांटेज क्या है, सबसे पहला तो कि इसके अंदर जो थ्रूपुट जो है वो बढ़ जाता है। थ्रूपुट क्या होता है, कंप्लीट एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के अंदर नंबर ऑफ टास्क कितनी प्रोसेस हो रही है, इसको थ्रूपुट बोला जाता है। तो इसके अंदर थ्रूपुट तो बढ़ जाता है, पर जो नंबर ऑफ Transaction जो है वो कंप्लीट कितने हो रहे हैं, ये थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है, ठीक है। और वेटिंग टाइम रिड्यूस होता है क्योंकि T2, जैसे यहाँ पे T2 को वेट नहीं करना पड़ा, वो T1 के साथ साथ ही एग्जीक्यूट होना शुरू हो गया है, तो वेटिंग टाइम लेस हो जाता है और थ्रूपुट जो है वो आपका थ्रूपुट जो है बढ़ जाता है। एग्जाम्पल जैसे T1 90 सेकंड और T2 जो है 500 सेकंड में, T3 क्या 5 सेकंड में हो रहा है। अब यहाँ पे अगर हम देखें सीरियली एग्जीक्यूट करें तो पहले T1 execute हो रहा है, ठीक है, 90 सेकंड तक के लिए उसने प्रोसेसर को होल्ड कर लिया, फिर T2 execute हो रहा है, उसने 500 सेकंड तक के लिए जो है प्रोसेसर को एग्जीक्यूट कर लिया, एंड then T3 जो है 5 सेकंड के लिए। अब यहाँ पे T3 से 5 सेकंड के लिए पर उसको टोटल मिला करके 590 सेकंड, 590 सेकंड के लिए वेट करना पड़ रहा है।
ठीक है। तो लेकिन अगर यहाँ पे कॉन्करेंट में क्या हो जाए कि एक तरफ टी वन एग्जीक्यूट हो रहा है, उसका सपोज जैसे थर्टी सेकंड वाला पार्ट एग्जीक्यूट हो गया, तब टी टू एग्जीक्यूट होने के लिए आया और वो हंड्रेड सेकंड के लिए एग्जीक्यूट हो रहा है, ठीक है, और फिर उसके बाद में टी थ्री एग्जीक्यूट हो रहा है, तो टी थ्री को कितना वेट करना पड़ा, thirty plus hundred, one thirty second ही वेट करना पड़ा। और प्लस पॉइंट एक टी थ्री पहले एग्जीक्यूट हो गया, तो अब जो प्रोसेस है पूरी तरह से सिर्फ टी वन टी टू पे फोकस कर पाएगा। तो ये इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है, ठीक है। लेकिन जैसे कहते हैं ना, हर एडवांटेज साथ डिसएडवांटेज भी आता है, ठीक है। सबसे बड़ा जो डिसएडवांटेज वो यही है कि इससे डेटाबेस आपका इनकंसिस्टेंट स्टेट में जा सकता है, ठीक है। ये कंसिस्टेंट स्टेट है फिलहाल, दोनों ही कंप्लीटली एग्जीक्यूट हुए, बट क्या हो, क्या हो अगर ये जो वैल्यू है आपस में जुड़ी हुई रहे, ठीक है। कैसे, यहाँ पे ए की जो वैल्यू आ रही है फिफ्टी, अगर मैं उसको ऐड करने के लिए बोल दूं इसके अंदर, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए हिसाब से टी वन के अंदर ए की वैल्यू कितनी फिफ्टी, तो यहाँ पे बी प्लस ए यानी बी प्लस फिफ्टी हो जाना चाहिए टू फिफ्टी। लेकिन यहाँ पे बी के पास में ए की वैल्यू जब आ रही है तो चेंज होके आ रही है, फिफ्टी के बजाय क्या होके आ रही है फोर्टी फाइव, तो B plus forty five, two hundred plus forty five, two forty five, तो आउटपुट आना चाहिए था टू फिफ्टी, आ रहा है टू फोर्टी फाइव, तो ये डेटाबेस इनकंसिस्टेंट स्टेट में जा रहा है। तो ये इसका डिसएडवांटेज है, ठीक है। तो इससे बचने का तरीका क्या है कि, अ, ऐसी एल्गोरिदम इस्तेमाल कीजिए जो कि डेटा के फ्लो को डिसाइड करे, प्लस नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन जितने भी चल रहे हैं उनके बीच में जो डेटा फ्लो जो चल रहा है, डेटा आइटम फ्लो चल रहा है, उनको प्रॉपरली कंट्रोल किया जाए। सो ये था आपका complete, uh, ConcurrentExecution of transaction. मैं उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर अभी भी आपके मन में कोई क्वेरी है या कोई डाउट है या कोई सजेशन या फीडबैक है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं। हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी तरह के वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलते रहें। इस वीडियो के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएंगे। हमने अभी तक जितने भी वीडियोस बनाए हैं उनके लिंक और उनके नोट्स के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएंगे। The Crazy Programmers की तरफ से आज के लिए बस इतना ही।